हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ यहाँ पे electric vehicles की दोस्तों बात हो रही है। जिस तरीके से हमें पता है कि हर एक कंपनी जो यहाँ पे आप कह सकते हैं मोटर व्हीकल बनाने वाली कंपनी है, ऑटोमोबाइल वाली जो कंपनी है दोस्तों, वो हर एक कंपनी शिफ्ट हो रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेके। इसी में दोस्तों बात आती है ओला की। आप लोगों ने आप कह सकते हैं अपने दिनचर्या में या फिर कभी ना कभी आपने ज़रूर ओला की जो कैब वगैरह होती है इसे बुक करा होगा, ओके। और ओला की जो स्कूटी वगैरह भी थी दोस्तों इलेक्ट्रिक आई थी, वो भी न्यूज़ में काफ़ी रही थी क्योंकि बताया जा रहा था कि उनमें आग वगैरह लग गई। तो ये सारी कंडीशन हमें देखने को मिली, इस वजह से ओला भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा। अभी दोस्तों जो ओला के यहाँ पे आप कह सकते हैं सीईओ और फाउंडर हैं, ओके, Aggarwal जी, उन्होंने बेसिकली क्या करा है, यहाँ पे बोला है कि ओला जो है वो 2024 तक इलेक्ट्रिक कार्स को लॉन्च कर देगी। इसका मतलब दोस्तों कि स्कूटी तक जो यहाँ पे अभी कंपनी बैठी हुई थी वो अब यहाँ पे अपनी खुद की इलेक्ट्रिक कार को लॉन्च करने वाली है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आखिर किस तरीके से ये फ़ायदा देता है, क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, और जो इनकी कह सकते हैं न्यूज़ में ये रही थी कि इनकी स्कूटी वगैरह में आग लग गई, तो उसका क्या कहना है, इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। वीडियो में दोस्तों पूरा बना रहिएगा, ओके, लास्ट तक देखने की कोशिश कीजिएगा। मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करूंगा, कोई डाउट रहता है तो पूछ लीजिएगा कमेंट सेक्शन में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, बता दूं कि पिछले दो सालों से अनअकैडमी की परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतरीन हमें देखने को मिल रही है। जो टॉपर्स हैं दोस्तों ये भी हमें अनअकैडमी से बिलोंग होते हुए दिखाई देते हैं। उन्नीस अगस्त से दोस्तों जो प्राइसेस हैं ये बढ़ जाएंगे, तो आप लोग अपने जो प्राइस है उन्हें दस हज़ार तक बचा सकते हैं अगर उससे पहले आप लोग कोर्स परचेज करते हैं। आप लोग जो हमारा कोड है STUDY IAS का, उसे यूज़ करके बेनिफिट ले सकते हैं। सी एस सी एस आर का आप लोग बेनिफिट ले सकते हैं, same with study IAS code. Zero percent की ई एम आई है तो इसका मतलब आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी कोर्स परचेज करते वक्त। आप लोग बहुत मिनिमल कॉस्ट में भी अपने जो कोर्सेज वगैरह हैं इसे परचेज कर पाएंगे। अठारह अगस्त से दोस्तों जो नए बैचेज हैं अपकमिंग ईयर के वो भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो जो बच्चे भी इंटरेस्टेड हैं वो अभी जाइए जल्दी जल्दी और खुद को यहाँ पे एनरोल कीजिए। बाईस से पच्चीस अगस्त तक दोस्तों बता दूं कि ऑफलाइन मेंस का मॉक टेस्ट होगा, तो यहाँ पे आप लोग की जो प्रैक्टिस है काफ़ी बेहतरीन रहने वाली है। दिल्ली, जयपुर और लखनऊ के अंदर ये जो मॉक टेस्ट है ये आपको देखने को मिलेंगे। ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को दोस्तों सुबह ग्यारह बजे होने वाला है यूपीएससी सीएससी का सुपर कॉम्बैक्ट। जल्दी जाइए यहाँ पे खुद को एनरोल कीजिए और एनरोल करते वक्त जो हमारा कोड है STUDY IAS का उसे जरूर यूज़ कीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, ओला के फाउंडर और सीईओ Bhavish Aggarwal ने कहा है कि जो कंपनी है दोस्तों वो डेब्यू करने वाली है फर्स्ट इलेक्ट्रिक कार को दो हज़ार चौबीस के अंदर। देखिए दोस्तों, मैं बता दूं कि जिस तरीके से ओला, जिसको यहाँ पे सॉफ्ट बैंक संभाल रही है बेसिकली ओला इलेक्ट्रिकल, इसने जो two-wheeler में ecosystem बनाया था इलेक्ट्रिक का वो काफ़ी अच्छा बनाया और यहाँ पे आप कह सकते हैं कि अब आगे बढ़ रही है फोर व्हीलर के इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट के अंदर। जो कंपनी के फाउंडर हैं और सीईओ हैं दोस्तों, उन्होंने बोला कि जो पहली कार ये आ सकती है लगभग यहाँ पे दो हज़ार चौबीस तक, और इन्होंने क्लेम भी करा है इसका कि अपने पहले चार्ज में, मतलब कि एक सिंगल चार्ज के अंदर दोस्तों ये पाँच सौ किलोमीटर तक ट्रैवल कर सकती है।
ओला का दोस्तों ये प्लान है कि बेसिकली ये डेवलप कर सके टू व्हीकल प्लेटफॉर्म को और छह अलग अलग डिफरेंट कार को। सभी आप कह सकते हैं मैन्युफैक्चर्ड होगी फ्रॉम इट्स giga factory जो कि Tamil Nadu के अंदर है, और भी आप कह सकते हैं उसको ये एक्सपेंड भी कर देंगे, अगर यहाँ पे आप कह सकते हैं उसकी ज़रूरत पड़ती है तो वो भी एक्सपेंड हो दिया जाएगा। अब हमें कितना पता है ओला की electric car के बारे में? देखिए दोस्तों बता दूं कि इतना कुछ उन्होंने अभी तक तो रिवील नहीं करा है, लेकिन उन्होंने दो स्पेक्स बताए हैं। पहली स्पेक्स तो दोस्तों ये हो गया कि ज़ीरो आप कह सकते हैं मतलब 500 किलोमीटर तक इसकी रेंज रहने वाली है एक बार चार्ज करने के बाद। और दूसरी है दोस्तों कि ये जो एक्सेलरेशन पावर है इसकी वो रहेगी ज़ीरो से हंड्रेड किलोमीटर जाने में आप कह सकते हैं ये मात्र चार सेकंड लगाएगी। ओके, जो टाटा नेक्सॉन है दोस्तों आप लोग को पता होगा, उसकी रेंज की बात करूं तो टू थर्टी सेवन किलोमीटर है और इस टाइम पे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल में काफ़ी ज़्यादा है और उसकी ज़ीरो से हंड्रेड जाने में नाइन पॉइंट फोर सेकंड लग जाते हैं। मतलब कि कहीं ना कहीं जो नेक्सॉन है टाटा की उसको ये पूरी टक्कर दे रही होगी। देखिए दोस्तों मैं बता दूं कि जो टाटा नेक्सॉन है ये कॉम्पैक्ट एसयूवी है, तो उसको बाय करना कहते हैं कि काफ़ी अच्छा रहता है। और साथ ही दोस्तों एक नया फॉर्म फैक्टर है उसके अंदर, उसकी अपनी एक नई कार है। टीजर में दोस्तों जो इमेज हमें देखने को मिलती है वो आप कह सकते हैं बिल्कुल सेम आती है जिस तरीके से आप कह सकते हैं जिस तरीके से हैचबैक रहती हैं उनके तरीके की। वहीं दोस्तों अगर बात करें, ओला ने यह भी बोला है यहाँ पे कुछ हिंट वगैरह भी देते हुए कि कुछ महीनों में वो अपनी electric car को लॉन्च कर सकते हैं। Aggarwal जी ने यहाँ पे अपने जो ट्वीट था जो कि टेस्ला के मतलब एलॉन मस्क के द्वारा करा गया था उसमें भी रिस्पॉन्ड करते हुए बोला था कि not setting up manufacturing plant in India. तो इस बात को जब कहा था टेस्ला मतलब एलॉन मस्क ने, तब Aggarwal जी ने कहा था thanks but no thanks. इस बात को यहाँ पे उन्होंने ट्वीट करा था। और दोस्तों मैं बता दूं कि जो टेस्ला है वो एंट्री करने वाला था इंडिया में, क्योंकि आप कह सकते हैं 2019 में ये बात चल रही थी कि वो भारत के अंदर सेटअप करेगा मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी पूरी कंट्री में, जिससे दोस्तों हमें फ़ायदा तो होता ही, लेकिन अच्छी बात है अब ओला जो आ रहा है वो अपनी कंपनी को लेके आ रहा है और वहाँ पे आप कह सकते हैं हमें बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट देखने को मिलेगी विद आप कह सकते हैं पूरे तरीके से भारत की चीज़ बनते हुए दिखाई देने वाली है। अगर बात करें ओला की बैटरी की तो ये कहाँ मैन्युफैक्चर प्लान होने वाले हैं, तो देखिए लास्ट मंथ दोस्तों ओला ने साइन करा है अपना agreement under the centre production linked initiative, जो कि आपका पीएलआई स्कीम है, इसके बारे में मैंने कवर करा है बेसिकली कि वो मैन्युफैक्चर करेंगे बैटरीज भारत में। कंपनी ने दोस्तों ये कहा है कि वो यहाँ पे only Indian electric mobility company को सेलेक्ट करेगी बाय the government, जो कि आप कह सकते हैं काम करेगी अस्सी हज़ार करोड़ का जो सेल पीएलआई स्कीम है उसके अंदर। ये दोस्तों रिसीव करने वाले हैं maximum capacity of twenty gigawatt hour वाली अपने जो इन्होंने मार्च में बिड हुई थी उसके अंदर। Aggarwal जी ने यहाँ पे और भी बताया है कि जो बैटरी का मॉड्यूल है ये आप कह सकते हैं स्क्रीन पे दिखाई भी देगा। क्लेम करते हैं कि जो सेल है वो डेवलप करा जाएगा पूरे तरीके से इंडिजिनसली बाय Ola Electric. और जो यहाँ पे पहला रहेगा दोस्तों इंडियन व्हीकल ओईएम वो हमें देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों उन्होंने कहा है कि वो यहाँ पे मिस कर चुके हैं सेमीकंडक्टर, सोलर, इलेक्ट्रॉनिक और काफ़ी सारे मैन्युफैक्चरिंग रेवोल्यूशन को, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आप कह सकते हैं किसी ना किसी को इसके अंदर स्टार्ट करना चाहिए इलेक्ट्रिक सेल्स के साथ और बैटरीज के साथ, तो वो यहाँ पे अब इन्वेस्ट करेंगे और इसको काफ़ी बड़े स्केल पे भी पहुँचाने वाले हैं कि कहीं ना कहीं दोस्तों भारत जो है अगले कुछ सालों के अंदर जो बैटरी और इलेक्ट्रिक सेल्स है इसके अंदर महारत हासिल करे और जिस तरीके से बाकी देशों से हम लोग चीज़ें आप कह सकते हैं इंपोर्ट करवा रहे हैं उनको हम ना इम्पोर्ट करवाते हुए लोगों को एक्सपोर्ट करें, इस बात को यहाँ पर उन्होंने बोला है।
आखिर किस तरीके से यहाँ पे जो Ola Electric व्हीकल है ये परफॉर्म करने वाला है मार्केट के अंदर। देखिए दोस्तों, federation of automobile dealers association of India ने यहाँ पे बताया है 21-22 अप्रैल मार्च के अंदर कि जो Ola Electric है इसका मार्केट शेयर है दोस्तों 0.79% two-wheeler ईवी सेगमेंट के अंदर। और वहीं अगर बात करें हम लोग ही, हीरो मोटोकॉर्प के बारे में तो उस, वो एक मार्केट लीडर है विद मार्केट शेयर जो उसके हैं वो मोर देन 32% है। जुलाई 2022 में दोस्तों ओला मार्केट जो है वो यहाँ पे हो जाता है 0.34%। ये सारा डेटा हमें पता लग रहा है अभी। देखिए अप्रैल के अंदर कंपनी ने यहाँ ये बोला कि वो रिकॉलिंग करने वाले हैं अपने 1400 इलेक्ट्रिक स्कूटर्स, क्योंकि उसकी वजह से यहाँ पे कह सकते हैं कई सारे जब इंसिडेंट हुए थे two-wheeler, अ, आग पकड़ने वाले, उस टाइम पे ये दिक्कत आई थी। तो यहाँ पे जितने मैन्युफैक्चरर्स स्कूटर्स हैं उन्हों-, उन्होंने बोला कि वो बस्ट करे इनटू फ्लेम्स। जब पार्क करा था उन्होंने बेसिकली पुणे में ही मार्च में तभी ये केस आया था, तो उन्होंने बोला कि जो कंपनी है वो लिटरली इसे आइसोलेटेड इंसिडेंट में कहलाए जाते हैं कि ऐसे पहला ही इंसिडेंट आया है। यहाँ पे दर्जनों यहाँ पे कह सकते हैं इलेक्ट्रिक स्कूटर्स जो थे भारत देश के अंदर लास्ट सितंबर में काफ़ी सारी आग जो थी उन्होंने पकड़ी थी और इसकी वजह से यहाँ पे आप कह सकते हैं चार जो लोग थी इनकी डेथ भी नोटिस होती है क्योंकि उनका जो व्हीकल है उसमें आग लग गई थी। आखिर क्या रिस्पॉन्स रहा था ओला स्कूटर जब यहाँ पे आग पकड़ रहा था उसके तहत? तो देखिए जितने यहाँ पे इंसिडेंट आते हैं उनको यहाँ पे जो रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री है उन्होंने कहा कि जो सेंटर का है, centre for fire explosive environment safety को लेके कि वो इन्वेस्टिगेट करेंगे इंसिडेंट को और सजेस्ट करेंगे जो भी यहाँ पे रेमेडियल मेजर्स हो सकते हैं उन सभी को। अप्रैल के अंदर दोस्तों जो road transport and highways ministry है नितिन गडकरी जी, उन्होंने बोला कि जितनी खतरा है इनसे वहाँ पे ये रहेगा कि वो लोग पहले से एक एडवांस एक्शन लेके चलें और जितने भी यहाँ पे कंपनीज हैं वो सभी आप कह सकते हैं अपने डिफेक्टिव बैचेस को वापस बुलाएं और उन्हें ठीक करके दें। जो भी यहाँ पे इशूज़ आ रहे हैं चाहे क्वालिटी है सेंट्रिक गाइडलाइंस की, उनको ध्यान में रख के यहाँ पे electric vehicles को बनाया जाए। ये सब यहाँ पे आप कह सकते हैं इन्होंने बताया है बेसिकली। तो ये है बातें दोस्तों जो कि हमें पता लगती हैं इस पूरे टॉपिक से कि आखिर क्या होने वाला है और क्या नहीं। अगर अभी कोई आपका डाउट रह गया है दोस्तों तो पूछेगा कमेंट सेक्शन में। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then take care and have a nice day.